Hello friends, आज मैं आप लोगों को बहुत सिंपल तरीके से fish anda curry recipe दिखाऊंगी। ये बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। ये आप roti rice दोनों के साथ ही खा सकते हैं। तो आप लोग mera recipe को end tak dekhiye, अच्छे लगे वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं ये। ये रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 250 ग्राम रोहू fish का अंडा लिया। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने पहले से हल्के हाथ से अच्छे से धो के रखा। अभी एक छुरी से इसको छोटे-छोटे टुकड़े में काट लेते ताकि इसके अंदर नमक हल्दी बराबर जाए और खाने में फीका ना लगे। आप चाहे तो इसको ऐसे ही रख के फ्राई भी कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, काट के हो गए। अभी मैरिनेट करने के लिए इसके अंदर डाल देते हैं स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और एक चम्मच तक लाल मिर्च पाउडर। अभी हल्के हाथ से नमक हल्दी को fish अंडे के साथ अच्छे से मिला देते हैं। जोर से प्रेस करेंगे तो ये टूट जाता है। ये देखिए अच्छे से मिला दिया। इसको अभी पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रख देते हैं। मसाला करने के लिए मैंने एक छोटा मिक्सी जार लिया। इसके अंदर डाल देते हैं छोटे साइज़ का एक प्याज, चार पाँच कली लहसुन, थोड़ा सा अदरक, एक छोटे साइज़ का कटा हुआ टोमेटो, डाल देते हैं पाँच छः हरी मिर्च और थोड़ा सा पानी। अभी ढक्कन से ढक के मसाला को अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए मसाला रेडी हो गए, पाँच मिनट भी हो गए। अभी हम गैस को ऑन कर देते हैं, फ्लेम को मीडियम में रखते, गैस के ऊपर एक कढ़ाई बिठा देते। कढ़ाई में डाल देते बीस पच्चीस एम एल तक ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो गए। अभी ये जो fish अंडा है ये ऑयल में डाल के अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तुरंत हम इसको पलटेंगे नहीं, थोड़ा टाइम के बाद हम इसको पलट देंगे। अभी पलट देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, एक तरफ फ्राई हो गए। अभी दूसरा तरफ भी अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। आप ये fish अंडा फ्राई को ऐसे ही खा सकते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों तरफ अच्छे से फ्राई कर लिया। अभी हम इसको एक प्लेट पे निकाल के रखते हैं। ऐसे करके हम बाकी fish अंडा को भी फ्राई कर लेते हैं।
ये देखिए, ये भी फ्राई हो गए। इसको भी हम प्लेट पे निकल के रखते हैं। अभी कढ़ाई में और थोड़ा सा ऑयल डाल देते हैं। उसमें थोड़ा सा साबुत जीरा और एक तेज़पत्ता डाल देते हैं। जीरा को थोड़ा सा भून लेते हैं ताकि कच्चा स्मेल ना आए। तो भून के हो गए। अभी कढ़ाई में डाल देते हैं ये पिसा हुआ मसाला। इसके अंदर डाल देते हैं थोड़ा सा पानी, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर और दो मीडियम साइज़ का काटा हुआ टोमेटो। अभी मसाला को एकदम अच्छे से भून लेते हैं ताकि इसमें से कच्चा स्मेल ना आए। ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला अच्छे से भून के हो गए। अभी इसके अंदर डाल देते हैं बड़े कप का एक कप पानी। पानी के साथ मसाला को अच्छे से मिला देते चेक कर लेते स्वाद बराबर है क्या नहीं। थोड़ा सा नमक कम है। अभी इसमें और थोड़ा सा नमक डाल के और एक बार अच्छे से मिला देते अभी एक ढक्कन से ढक के ग्रेवी को अच्छे से उबल आने देते हैं। चलिए अभी ढक्कन खोल के चेक कर लेते हैं। ये देखिए, उबल आना चालू हो गए। अभी ये जो फ्राई किया हुआ अंडा है, ये ग्रेवी के अंदर डाल के अच्छे से मिला देते हैं ग्रेवी के साथ। वापस से ढक्कन से ढक के मीडियम टू लो फ्लेम में और पाँच मिनट तक पका लेते हैं। पाँच मिनट हो गए, चलिए अभी ढक्कन खोल देते हैं। ये देखिए, fish anda curry है ना, ये बहुत easy recipe. ये खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। ये ज़्यादातर rice के साथ खाने में अच्छे लगते हैं। इनमें हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और डाल देते थोड़ा सा गरम मसाला। ग्रेवी के साथ अच्छे से मिला देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरा fish anda curry बनके तैयार हो गए। अभी हम गैस को बंद कर देते हैं। सर्व करने के लिए एक प्लेट ले लेते हैं। प्लेट के ऊपर रख देते हैं ये fish anda curry को। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का fish anda curry recipe. I hope कि मेरा रेसिपी आप लोगों को अच्छे लगे। आप भी इस तरीके से घर पे बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए आप लोगों को कैसा लगा। आज यहाँ पर मैं एंड करते हैं। मैं आगे भी आऊँगी आप लोगों के पास मेरा नया रेसिपी लेके। तब तक के लिए आप बहुत खुश रहिए। Thank you so much. और हाँ, रेसिपी अच्छे लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए।